SSC CGL Tier 2 का एग्जाम दस्तक दे चुका है और अब वक्त है कि हमें ये देखना है वहां पे जाके कि जो हमने अब तक प्लानिंग की, इतनी स्ट्रेटेजी की, इतनी तैयारी की, क्या हम वहां पे वो सब एग्जीक्यूट कर पा रहे हैं, क्या रिप्रोड्यूस कर पा रहे हैं वो सब चीज़ें। कहीं ऐसा तो नहीं कि हमने यहाँ पे तो बहुत अच्छी तैयारी की, वहां पे उतना अच्छा हम परफॉर्म नहीं कर पा रहे हैं। आज की वीडियो में बहुत सारी इंपॉर्टेंट चीज़ें हम डिस्कस करने वाले हैं। इसके अंदर हम देखने वाले हैं कि एग्जाम को कैसे आपको attempt करना है, कौन सी चीज़ों को छोड़ना है, और एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन मैं बहुत दूंगा। ये काम की वीडियो है आपके लिए। अभी पूरी की पूरी पाँच मिनट में हम पूरी समअप करेंगे, तो आप जरूर देखिए इसको। अगर आपका एग्जाम कल या परसों के अंदर है, बहुत इंपॉर्टेंट है ये आपके लिए। आप देखिए कि सबसे पहले चीज, जब भी आप पेपर को attempt करेंगे, अगर आपको अपना स्कोर बूस्ट करना है ना कि 300 प्लस नंबर तो आए ही आए, तो अभी जो भी आपने मॉक टेस्ट में किया कोई फर्क नहीं पड़ता, आपके नंबर नहीं आए घंटा कोई फर्क नहीं पड़ता। लेकिन वो एक दिन कि वहां पे जाके आप अगर कोई लॉजिकली क्वेश्चन भी कर रहे हैं, तुक्का भी कर रहे हैं, वो सेट बैठना चाहिए। बस मॉक के क्वेश्चन क्वेश्चन गए भाड़ में, हमें कोई लेना नहीं है, भूल जाओ उन सबको। अब देखिए कि सिलेक्शन ऑफ क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर आप किसी भी गलत क्वेश्चन को पिक कर लेंगे, वहां पे एक या दो क्वेश्चन तो आपको रॉन्ग मिलेंगे ही मिलेंगे, और वो आपका दो से तीन मिनट खराब कर देंगे। देखो सिंपल सी बात मैं बताता हूं आपको कि अगर किसी क्वेश्चन में एक मिनट से ऊपर जा रहा है <clears throat> और आपको लग रहा है कि आप फिर भी सॉल्व कर लोगे, तो भी छोड़ दो उसको, तुरंत छोड़ो उसको, तुरंत कट। क्यों कह रहा हूं मैं, उसका कारण है कि एक मिनट कब दो में बदल जाए और कब दो तीन में बदल जाए, और उसके बाद जो इतना प्रेशर हो जाएगा माइंड पे, उतनी देर में तो तुम तीन चार क्वेश्चन Reasoning के फोड़ दोगे दो मिनट में। समझ रहे हो इस चीज को, बहुत फर्क पड़ेगा। तो एक मिनट से ऊपर नहीं करना, बस काम ही खत्म। स्किपिंग टेक्निक आपको यूज करनी है। कैसे करोगे स्किपिंग टेक्निक को? एक तो तरीका है कि सीधा सीधा देख लीजिए कि जो क्वेश्चन बहुत लेंदी लग रहा है उसको तुरंत छोड़ के आगे बढ़ जाओ, क्योंकि हो सकता है लेंदी क्वेश्चन आसान हो, लेकिन आपको फर्स्ट गो में उसको पढ़ने में ही इतना समय लग जाएगा, तो एक बार के लिए छोड़ दो। दूसरा तरीका यह है कि कोई भी टॉपिक आपको अगर टफ लगता है और उसका क्वेश्चन आपको दिख गया, तो भाई उसमें मत घुसो ना, पहले उसको छोड़ दो, दूसरे के टॉपिक तो करो। ये थोड़ी कि उसी टॉपिक में घुस गए जो पढ़ के भी नहीं गए हुए, मान लो ज्योमेट्री पढ़ के ही नहीं गए और वहां पे ज्योमेट्री का क्वेश्चन दे दनादन करने लगे हो, तो गलत बात है, उसको छोड़ दो तुरंत ही। <clears throat> Reasoning में जैसे मैं बताता हूँ कुछ चीजें, पजल है, पजल में ऐसा हो सकता है कि पजल या सर्कुलर अरेंजमेंट या कोई और अरेंजमेंट का, लीनियर अरेंजमेंट का क्वेश्चन आए जो आपने शायद उतना अच्छे से तैयार ना कर रखा हो, या फिर आप घर पे प्रैक्टिस करते हो तो आपको पता है कि उसमें बहुत मेरा समय लगता है, तो उसको तुरंत पहली गो में छोड़ दो, सेकंड गो में कर लेना भाई। हमेशा दो गो तो आपको लगेंगे ही लगेंगे, क्योंकि आपको देखिए कि हो सकता है या तो Maths आसान आ जाए या Reasoning आसान आ जाए या दोनों ही मुश्किल आ जाए, दोनों में से कोई एक मुश्किल आ जाए, ऐसा हो सकता है। तो आपको उसी हिसाब से पेपर में बैठ के डिसाइड करना पड़ेगा, घर से डिसाइड करके मत जाना कि इसको पहले करूंगा उसको पहले करूंगा। जो फिर क्वेश्चन दिखते जाएं उनको पहले करते जाना जो ईजी ईजी लग रहे हो। वही तरीके बता रहा हूँ। एक ये क्वेश्चन मैंने देखा साइन के और डिजिट इंटरचेंज के, ये दोनों चीजें जहां आ जाएं तो भैया वहां तो सचेत हो जाओ कि इस क्वेश्चन को सबसे आखिर में करना है। दूसरा ये Reasoning के अंदर देख लेना कि जो ऑप्शंस हैं, हमेशा देखो ऐसे क्वेश्चंस के ऑप्शन स्पेशली ट्रिग्नोमेट्री में और Reasoning के मैं बता रहा हूँ, वो ऑप्शन ही अगर इतने लंबे लंबे हैं अजीबोगरीब में, या फिर ब्लड रिलेशन में देखिए कि वो ऑप्शन में बहुत लंबा लंबा स्टेटमेंट दे रहा है कि ये इसके भाई की बहन, अगर इतने गंदे ऑप्शन हैं, मतलब पहले तुम क्वेश्चन सॉल्व करोगे उसके बाद तुम ऑप्शंस को सॉल्व करोगे जिसमें दोनों को सॉल्व करना पड़ना है ना भाई, तुरंत स्किप दैट क्वेश्चन, वो आपका टाइम खराब करेगा। तीसरा कि अगर सीरीज में आपको दिक्कत आ रही है, सीरीज में अल्फाबेटिकल सीरीज तो हो सकता है कर भी दो, और आजकल ज़्यादा अल्फाबेटिकल आ रही है। नंबर सीरीज जब आती है तो उसमें कुछ ना कुछ ऐसा उलझुल पैटर्न आ सकता है, या फिर कोई मैट्रिक्स आ गया या मिसिंग नंबर आ गया, तो भाई वहां पे अगर 10-15 सेकंड में हिट नहीं हो रहा ना, तुरंत छोड़ो उसको। ये पहली गो में छोड़ने की बात कर रहा हूं मैं, ये नहीं कह रहा कि पेपर में छोड़ के ही आ जाओ सब कुछ, कुछ कुछ चीजें बता रहा हूं कि क्वेश्चन को स्किप कैसे करना है, नहीं तो ऐसे तो पता ही नहीं लगेगा कि कैसे स्किप करना है, ठीक है। इन्फ्रेंशियल पैसेजेस की बात करता हूं, अब इंग्लिश की बात करता हूं। इंग्लिश में इन्फ्रेंशियल दो तरह के होते हैं, एक फैक्ट्स बेस्ड होता है, एक इन्फ्रेंशियल होते हैं। ऊपर से साथ में लेंथ देख लेना कि कितनी बड़ी है, उनके क्वेश्चन को देखो पहले, तीन चार क्वेश्चन पढ़ते ही समझ में आ जाएगा कि ये किस हिसाब की चीजें पूछ रहा है। अगर तो वो फैक्ट बेसिस वाली चीजें पूछ रहा है, वो क्वेश्चन पढ़ के ही समझ में आएगा, तो तुरंत उसको पहले कर लो। और अगर वो इन्फ्रेंशियल वाली चीजें देख के तो फिर थोड़ा सा सचेत हो जाइए कि इन्फ्रेंशियल वाले से मैं कहीं डिमोटिवेट ना हो जाऊं, मैं इसको बाद में करके बाकियों को कर लेता हूँ। हालांकि इंग्लिश और जीके में कोई समय का इतना बड़ा दिक्कत आएगी नहीं आपको। फिर मैं डीआई की बात करता हूँ मैथ्स के अंदर। <clears throat> डीआई में ये क्या करता है, कुछ डीआई बहुत मुश्किल दे देता है। मान लो कि सपोज कीजिए कि एक डीआई आया, उसमें चार सवाल हैं एग्जाम्पल के तौर पे, तो वो एक सवाल तो उसमें आसान होगा ही होगा, लेकिन तीन सवाल मुश्किल होंगे। तो आपको हमेशा कोशिश ये करनी चाहिए कि अगर आप कर भी रहे हो डीआई तो ये आसान वाला सवाल कर लो, ये तीन वाले अभी के लिए छोड़ दो, क्योंकि ये ना हो कि कहीं आप फंस जाओ। और वैसे तो डीआई को आखिर के लिए ही रखिए, उस उनमें से जो चार क्वेश्चन में से जो आसान होगा उसको एंड में कर देना, क्योंकि डीआई को एक बार शुरू करोगे, उसके डेटा को डिकोड करोगे, इतना टाइम उसमें लगाओगे, फिर एंड में जाके उसको दोबारा से करना वो थोड़ा सा डिफिकल्ट है। उसको सेकंड गो की बजाय सीधा सेकंड गो में ही करना डीआई को, पहली गो में छोड़ देना। नेक्स्ट टाइम मैं इंग्लिश कॉम्प्रिहेंशन की बात करता हूँ। मैंने देखा एक हिसाब लगाया है, आप देखिए कि इंग्लिश में 45 क्वेश्चन आने हैं, 45 में से देखिए लगभग 15 क्वेश्चन तो पैसेज के हैं, और <clears throat> पैसेज के अलावा क्या बनता है अपना क्लोज टेस्ट, तो 10 क्वेश्चन इसके हो सकते हैं, यानी 25 तो सीधे सीधे भाई मेरे यही हो गए। यानी कि आप देखिए कॉम्प्रिहेंशन पार्ट का, और पी क्यू आर एस भी अगर पाँच पाँच सात क्वेश्चन, वो पता नहीं ना कितने आएंगे, 5 क्वेश्चन भी मैं मान लूँ लगभग, तो 30 तो भैया कॉम्प्रिहेंशन, यानी कि सबसे मेजर रोल जो प्ले करता है ग्रामर से भी ज़्यादा वो कॉम्प्रिहेंशन रोल प्ले कर रहा है। तो जो आने वाली अभी जो बच्चे हैं जिनका अभी आनी है शिफ्ट, तो वो थोड़ा सा इन पे फोकस कर लेना। अगर आपका बिल्कुल ही वीक है कुछ प्रैक्टिस करके चले जाना। अब मैं देख रहा हूँ कि एंटोसाइनो हो गया, ग्रामर होगी, इतनी बड़ी ग्रामर है लेकिन इतना कुछ नहीं आने वाला। ग्रामर में सिर्फ दो टॉपिक इंपॉर्टेंट है, एक्टिव पैसिव और नरेशन। इन दोनों में से बहुत ज़्यादा आएगा, एक्टिव पैसिव और नरेशन, यानी कि डायरेक्ट इनडायरेक्ट। ये दोनों में से ही अगर 6-7 क्वेश्चन आ गए तो आप समझ रहे हो बहुत बड़ी चीज़ हो गई। यानी कि सीधा सीधा आपके पास, आपको सीधा पता है इंग्लिश में मेरे को ये 7-8 टॉपिक ही पढ़ के जाने हैं, ये कॉम्प्रिहेंशन हो गया और एक्टिव पैसिव हो गया और ये हो गया नरेशन। भाई सिर्फ इतने से ही इंग्लिश आपकी कहाँ से कहाँ जा रही है। बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ें बता रहा हूँ मैं आप, आपको।
इसके आगे गेस वर्क की बात करता हूं मैं। गेस वर्क में भाई तभी अगर मान लो दो ऑप्शंस में एलिमिनेशन हो रही है, दो में दिक्कत है तो मार दो गैस भाई, और अगर बिल्कुल ही ब्लाइंड हो तो मत मारो गैस, क्योंकि इसमें नेगेटिव मार्किंग बहुत ज़्यादा हो जाएगी। और गैस तभी मारना, मैंने पहले भी बताया था, या तो आप बहुत अच्छा स्कोर कर रहे हैं, बहुत अच्छी आपकी attempt जा रही है तब गैस मारो, या फिर आपकी बहुत ही नीचे attempt जा रही है तो तब गैस मारो, ठीक है। मान लो साठ परसेंट ही पेपर कर रहे हो तो भाई पता है कि सिलेक्शन नहीं हो पाएगा तो थोड़ा गेस वर्क करना पड़ेगा। मान लो नाइन्टी परसेंट पेपर कर रहे हो, फिर थोड़ा सा गेस वर्क का ले सकते हो सहारा, क्योंकि आपके पास इतना ज़्यादा आपको पता है कि स्कोर हो जाएगा मेरा कि दो चार नंबर कट भी गए तो फर्क नहीं है, लेकिन हो सकता है कि मेरे एकदम से बूम हो जाऊँ और मेरे को अपनी होम स्टेट मिल जाए, तो उस लालच में कर सकते हो बस। नेक्स्ट है स्क्रीन का इंटरफेस इशू। कई बार कई सेंटर्स पे देखा गया है, मान लो डीआई आ रहा है तो वो स्क्रॉल कर करके देखना पड़ता है, डीआई ऊपर हो गया, फिर उसमें एक डंडी सी होगी, उसको स्क्रॉल करेंगे क्वेश्चन नीचे हो गया, वो टाइम बहुत खराब करता है। इसीलिए कह रहा हूँ उससे थोड़ा बच के रहना अगर आपके सेंटर पे ऐसा आ गया है तो। इसके अलावा मैं कुछ और चीज़ें आपको बताता हूँ। एक मैंने देखा अभी रिसेंट की बात है एसएससी के अंदर दो हज़ार बाईस की ही, कि ऑप्शंस के अंदर एक गेम खेला गया। अब ध्यान देना कि यहाँ पे सबसे बड़ा गेम ऑप्शंस का ट्रिग्नोमेट्री के क्वेश्चन में भी देख लो कि ऑप्शन कैसा है, और मैंने बोला था साइन इंटरचेंज में भी देख लेना कि ऑप्शन कैसा है, और ब्लड रिलेशन में भी देख लेना। ये तीन टॉपिक में ऑप्शन पहले देख लो कि किस टाइप के हैं, इनमें बहुत दिक्कत रहती है। इंग्लिश में देखो कैसे दे रखा था, उसने एक क्वेश्चन पूछा हुआ था, क्वेश्चन मेरे को याद नहीं है पर मैं सीधा सीधा उस मेरे को उसका ऑप्शन याद है, पर उसने बोला था कि एक तो था ओब्लिवियस और फिर लास्ट में दे रखा था ऑब्वियस। अब हमें पता है कि उसका आंसर तो डैश में भरना था ऑब्वियस, लेकिन ये एल जो है ना, एल, कई बार हमारा ह्यूमन माइंड क्या बोलता है कि ये गलती से लिखा गया एल, और वो ह्यूमन माइंड बोलता है कि ये टिक कर दो, और हम इसी को टिक करके आगे बढ़ जाते हैं। लेकिन ये गलती इंग्लिश में बिल्कुल भी मत कर देना, चारों ऑप्शन देखने के बाद ही टिक करना। ये ऐसी चालें चली जा रही हैं एसएससी के द्वारा। नेक्स्ट मैं बताता हूँ क्लोज टेस्ट की बात करता हूँ। क्लोज टेस्ट में एक चीज हमें आदत होती है कि वन टू थ्री फोर सीधा सीधा हम ऐसे कर देते हैं, लेकिन देखिए डैश तो ठीक है वो पूरे के पूरे में, लेकिन जब वो क्वेश्चन पूछता है आगे, वो ये भी पूछ सकता है, पहला क्वेश्चन वो थर्ड वाला पूछ ले कि थर्ड फिलअप में बताओ क्या भरना है, और आप मान लो कि पहले फिलअप के हिसाब से सोचे जा रहे हो, टाइम खराब करे जा रहे हो, फिर भी गड़बड़ हो जाएगी। या सेकंड नंबर पे वो सेकंड क्वेश्चन नहीं पूछ रहा, सेकंड फिलअप का नहीं पूछ रहा, यहाँ पे फिफ्थ का पूछ लिया उसने। ये थोड़ा सा ध्यान रखना, यहाँ पे गड़बड़ होने के चांसेस रहेंगे। सिली मिस्टेक्स का मैंने बता दिया। अब मैं कुछ और बातें कर लेता हूँ, साउंड स्लीप की बात कर लेता हूँ। एक रात पहले अच्छे से सो के जाना, कम से कम आठ घंटे की नींद हो जाए। आधी रात तक पढ़ने का कोई मतलब नहीं है, कुछ नहीं झंडे उखाड़ लोगे तुम, कोई वकैब वकूब कोई जीएस कुछ नहीं पढ़नी। एक रात पहले सब छोड़ देना, शाम को छः सात बजे के बाद सब छोड़ देना, कोई मतलब नहीं है, माइंड को रिलैक्स करो, कुछ नहीं हो सकता। जब पूरे साल में कुछ नहीं हो रहा तो आपको क्या लग रहा है आखिरी में कुछ ऐसा पढ़ लोगे कि वही पेपर में आ जाएगा? ऐसा कुछ नहीं होता है, जो होगा देखा जाएगा, फिर तो छोड़ दीजिए उसको, साउंड स्लीप लीजिए। सेंटर दूर है तो एक दिन पहले जाओ, ये मत सोचना कि सुबह बस में ट्रैवल करके जाऊंगा, पूरा तो एग्जॉस्ट तुम बस में हो जाओगे, दूर है सेंटर तो तीन चार घंटे तुम अपने माइंड को खराब करोगे बस के अंदर, उसके बाद वहां पे पेपर देने जाओगे, तो ये भी फैक्टर्स बहुत रोल मेजर प्ले रोल करते हैं।
इसके अलावा सुबह सुबह कोई भी बच्चा भाई छोले भटूरे खा के मत जाना, नहीं तो वहाँ नींद आएगी। इतना ढाई तीन घंटे वैसे ही पेपर चलना है तो तुम वैसे ही नहीं बैठ पाओगे। ब्रेकफास्ट अगर करके भी जाना है तो हल्का वाला ब्रेकफास्ट जितना हो सकता है उतना हल्का कीजिए। अगर कहीं आपको दूर सेंटर पड़ रहा है तो वहाँ भी देख लेना, कोई पोहा वहा कुछ भी बिल्कुल भी हल्का मिलता है जो चीज़ वो खा के जाना, चाय वगैरह के साथ या दूध के साथ खा जाना। अगर गैस गूस की दिक्कत है तो गैस की गोली खा जाना, ठीक है भाई। <laughs> इसके बाद पेपर में अगर मुश्किल क्वेश्चन आ जाए तो थोड़ी सी पेशेंस रखना भाई मेरे, क्योंकि क्या होता है कि पहले पांच क्वेश्चन मुश्किल आ गए, ज़रूरी नहीं है कि अगले वाले जो दस क्वेश्चन है वो मुश्किल हो, आगे सब आसान हो सकते हैं, तो वो आप तो बच गए हो फिर, इसका मतलब है। तो पेशेंस लेवल पूरे पेपर में मेंटेन करके रखना। अगर डिफिकल्ट आ रहा है तो सभी के लिए डिफिकल्ट आ रहा है, यानी कि कट ऑफ ज़्यादा ऊपर नहीं जाएगी। ये याद रखना कि मुश्किल परिस्थिति में अपना बेस्ट दे के आना है आपको, ठीक है। इसके अलावा avoid any call at the centre. वहां जाते हैं हम किसी न किसी चक्कर में फंस के उनसे आर्गूमेंट कर रहे हैं कि तुमने मेरी बेल्ट कैसे निकलवा ली, मेरे पास चाबी है, मेरी चाबी मैं तो यहाँ रखूंगा, मैं वो करूँ। भाई अपना पहले ही सब इंतजाम करके जाओ, सब चीज़ें करके जाओ, वहाँ पे बहस मत करना, अपना माइंडसेट मत खराब करना। माइंडसेट ही तो गेम है सारी की सारी पेपर के अंदर, माइंडसेट खराब कर लोगे तो सब खराब हो जाएगा। नेक्स्ट है डॉक्यूमेंट्स। भाई एक आपने अभी ऐड मैं देख रहा था, उसमें क्या होता है कि एक बच्चा अपना डॉक्यूमेंट भूल जाता है, एडमिट कार्ड घर पे भूल जाता है, उसके पापा डांट रहे होते हैं कि पंद्रह मिनट में तो मैं घर पहुंचूंगा, तो कैसे आएगा अब एडमिट कार्ड, और अगले पंद्रह मिनट में पेपर है। तो वहाँ पे एक वो सरदार जी खड़े होते हैं, वो आते हैं, बोलता है बच्चे को कि आ, सिर्फ इतनी सी बात पे आप बच्चे को मारोगे, चप्पल से मारोगे, मतलब वो पापा बोल रहे थे चप्पल से मारो तुम्हें, हाँ, तो वो बोलता है क्या चप्पल से मारोगे सिर्फ इतनी बात के लिए, अभी मैं मंगा देता हूँ। वो एक ऐप का इस्तेमाल करता है और वो वहाँ से मंगा लेता है। बच्चा भी खुश कि हाँ मेरे को बचा लिया, आज मैं बच गया, पापा भी खुश। तो वो जब खोलते हैं तो उसमें चप्पल निकलती है और वो बोलता है इसकी अच्छे से धुलाई कीजिए, चप्पल से मारिए <laughs> और नेक्स्ट टाइम अगर भूल जाए तो फिर इस वाली ऐप से मंगवा लीजिए। बहुत मज़ेदार ऐड है। तो वही वाली चीज़ है, वहाँ पे अब आपके लिए कोई ऐप नहीं आने वाली है, आपको घर से ही सारे डॉक्यूमेंट्स लेके जाने हैं। इसको प्लीज़ लेके जाइए, एक एक चीज़ को क्रॉस वेरीफाई कर लीजिएगा, फोटो ले जाइएगा, ओरिजिनल आईडी ले जाइएगा, एडमिट कार्ड ले जाइएगा और एकदम सचेत रहिए, ठीक है। और जाके सेंटर पे ये ज़रूर देख लेना कि इस सेंटर में ही आपका नंबर है। कई बार क्या होता है दो सेंटर पास पास होते हैं, लेकिन वो चल के जाने में बहुत मुश्किल हो जाती है, हड़बड़ा जाओगे। हमेशा चालीस मिनट पहले सेंटर पे पहुंच के अपना नाम चेक कर लीजिए लिस्ट में, नहीं है तो आसपास कोई दूसरा सेंटर होगा, लोगों से पूछिए, वहां जाके चेक कर लीजिए। ये बहुत बार स्टूडेंट्स के साथ होता है, तो ध्यान रखिएगा। एक मिनट का भी डिले मत कीजिएगा, हमेशा आधा पौना घंटा पहले जाके सेंटर पे बैठ जाओ, कोई दिक्कत नहीं है। कोई तुम इतना वो अरबपति नहीं हो, अंबानी नहीं हो कि तुम बिल्कुल एक मिनट पहले जाओगे वहाँ पे। आई होप कि आज का सेशन आपको समझ आया होगा। इसके अलावा जो आगे तैयारी कर रहे हैं बच्चे, जहाँ MTS की तैयारी कर रहे हैं या अगले वाले CGL के लिए कर रहे हैं, मैं उनको एक चीज़ बता रहा हूँ कि ये हमारा पीडीएफ कोर्स है। इसके अंदर हमने बहुत सारी चीज़ें ए टू जेड डाल दिए, विद फोटोग्राफ्स डाल दिए, मैप्स डाल दिए हैं, और जितनी भी एनसीईआरटी थी ना उसका पूरा क्रक्स हम डाल चुके हैं। हर चीज़ हर किताब से हमने देख लिया, जो अच्छी चीज़ सही चीज़ें थी एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू वो डाल चुके हैं। एक्स्ट्रा मिसलेनियस टॉपिक्स डाल चुके हैं, अपडेटेड टॉपिक्स डाल चुके हैं, करंट अफेयर सारे का सारा डाल चुके हैं। ये सारा पीडीएफ कोर्स हमने बना दिया। इसके अलावा हमने 950 क्वेश्चन अरिथमेटिक के डाल दिए, इससे बाहर कुछ ना आएगा, इतना इस हिसाब से डाल दिया है। 70 से 80 पेज में Reasoning खत्म कर दिया, अभी इसके अंदर कोडिंग डिकोडिंग डाल दिया, और भी जितने भी चैप्टर है सब इसके अंदर डल रहे हैं, अपडेट होता रहेगा। इसके अंदर बहुत सारे चैप्टर्स हैं जो प्रैक्टिस के लिए डालेंगे। इंग्लिश का 30 घंटे का Video Course दे रहे हैं, साथ के साथ इसमें 6000 प्लस वोकैब है, अच्छे लेवल के पैरा जंबल्स, अच्छे लेवल के पैसेज, ये सब दे रहा हूँ क्योंकि इससे ही मैं बता रहा हूँ ये टीयर 2 में भी गेम चेंज होने वाली है। सब कुछ प्रैक्टिस के लिए इंग्लिश के अंदर ए वन क्वालिटी का हम प्रोवाइड कर रहे हैं। <clears throat> ये कैसे ले सकते हो अगर आपको GS और कंप्यूटर का लेना है, मैं बता रहा हूँ कंप्यूटर में भैया धुलाई होगी बहुत सारे बच्चों की, याद रखना, बाद में तुम याद करोगे इन चीज़ों को। तो GS और कंप्यूटर का लेना तो थ्री डबल नाइन रुपीज़ का है, 50% ऑफ चल रहा है तो थ्री डबल नाइन रुपीज़ का पड़ जाएगा। अगर आपको पूरा कॉम्बो लेना है सभी सब्जेक्ट्स का, साथ में इंग्लिश का आपको Video Course फ्री में मिल रहा है, एडवांस Maths के प्रैक्टिस वीडियोस मिल रहे हैं, तो ये पहले हम 60% ऑफ पे ट्रिपल नाइन का दे रहे थे, लेकिन अभी केवल 5 दिनों के लिए हमने इसके प्राइस को रिड्यूस करके 75% ऑफ कर दिया, यानी सिक्स डबल नाइन रुपीज़ का मिल रहा है। सबसे पहला बेनिफिट ये। दूसरा, इंग्लिश का Video Course फ्री में मिल रहा है, एडवांस Maths की प्रैक्टिस वीडियोस फ्री में मिल रहे हैं, एक्स्ट्रा अपडेशन वैलिडिटी मिल रही है जून तक की, पहले हम 3 महीने की देते थे, अभी जून तक की मिल रही है, और वैलिडिटी लाइफ टाइम रहेगी। कैसे लेना है आपको, ये डायरेक्ट हमारे गूगल पे, फोन पे, पेटीएम नंबर दिख रहे हैं, आप क्या कीजिएगा, जल्दी लेना है आपको तो आप इस वाले नंबर पे nine one one five eight six two eight one five ये नंबर है जो, ठीक है, ये मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, इस पे आप पहले पेमेंट कीजिए तो जल्दी ऐड हो जाओगे, ठीक है। कुछ लोगों को ये हो रहा है, हड़बड़ाहट हो रही है कि जल्दी जल्दी ऐड हो जाए ताकि हम पढ़ लें, तो ये जो नंबर दिया ना nine one one five eight six two eight one five, इस पे पेमेंट कीजिए तो आप जल्दी ऐड हो जाएंगे, तुरंत के तुरंत हम कोशिश करेंगे कि आज ही सबको ऐड कर दे जो आज आ रहे हैं, ठीक है। ये सारी की सारी डिटेल मैं डिस्क्रिप्शन में डाल रहा हूँ, वहां जाके भी आप कर सकते हैं चेक। पेमेंट का स्क्रीनशॉट इस ईमेल आईडी पे भेज देना, हम आपको कोशिश करेंगे आज रात को ही जितने भी लोग अभी आ जाएंगे ना, रात को ही सबको ऐड कर देंगे, ठीक है। चलिए हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, bye bye, take care, see you, love you all, all the best आपके एग्जाम के लिए। कल मैं एक जबरदस्त वीडियो लेके आऊंगा पूरी एनालिसिस के साथ। हम मिलते हैं कल, बाय बाय, टेक केयर।